अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, this is Faisal Aslam और इस वीडियो में हम देखेंगे कि PPSC Pattern Change के मुतल्लिक जो बातें हो रही हैं वो किस हद तक दुरुस्त हैं। लाइक like, पिछले काफ़ी दिनों से मुझे कुछ लोग कह रहे थे, मैसेजेस कर रहे थे और चैनल पे भी कि PPSC ने पैटर्न चेंज किया है या नहीं किया। इसके अलावा PPSC ने अपना जो एमसीक्यूज़ बैंक है वो उड़ा दिया है, डिलीट कर दिया है, सारे एमसीक्यूज़ ख़त्म कर दिए हैं और अब नए सिरे से उन्होंने एमसीक्यूज़ बैंक बनाया है जिनसे वो क्वेश्चंस पूछेंगे। तो उस सिलसिले में कल जो दो तीन पेपर हुए, कल और परसों के तीन पेपर्स, उसके बाद ये ट्रेंड काफ़ी ज़्यादा हो गया। लोग पहले से बातें कर रहे थे लेकिन उसके बाद ये कि कल परसों के बाद ये ट्रेंड ज़्यादा हो गया। बहुत सारे लोग इस बात को पूरी यकीन के साथ कहने लगे कि PPSC ने वाकई ऐसा कर दिया है कि अपना एमसीक्यूज़ बैंक उन्होंने ख़त्म कर दिया और अब नए सिरे से वो अपने एमसीक्यूज़ तरतीब दिए हैं उन्होंने जो लीक्ड पेपर्स हैं उनके बाद। तो कल ये पोस्टें मैंने देखी, today I appeared in assistant paper, I would like to share my experience to all group members. Today paper division was totally different as compared to previous. 100 by 100 questions में नन ऑफ these का ऑप्शन मौजूद था। हाँ, ये चेंज आई है कि सब में नन ऑफ these का ऑप्शन था और काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस में none of these he right option बन रहा था। English 16 marks, not a single question was from past paper. Mathematics 8 marks, that was quite difficult. Urdu 10 marks, totally new. Islamiyat 8 marks was also new. Current affairs 10 marks, obviously होते ही न्यू हैं ये। General science 8 marks, basic level. Computer 5 marks, basic level. These 65 marks was not from Imtiaz Shahid. Remaining 35 was knowledge only. Almost 20 questions was from past papers. अब मैंने जो दो पेपर शेयर किया, मुझे जितने पेपर के क्वेश्चंस मिले उनमें मुझे असिस्टेंट के पेपर के तकरीबन 50 क्वेश्चंस मिले जो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया वीडियो बना के। उस 50 में से ये 21 क्वेश्चंस रिपीट हुए हैं जो पास पेपर्स में मौजूद हैं और इस दफ़ा उसने दोबारा पूछे। Wall Street, Geneva, radioactive rays, annulment of Bengal partition, partition of Bengal और एनलमेंट हज़ारों दफ़ा पूछे इसने। Pakistan a personal history, Pakistan was inevitable, Hazrat Ali रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालदा, इस्लाम के पहले अलम बरदार, किस दौर के सहाबी में कुरान को किताब की शक्ल दी गई, हरकल रोम को आपका ख़त देने कौन गया था, वगैरह वगैरह। ये आप जो है ये देख लीजिए। Pakistan is present in which continent, क्राई वुल्फ का मतलब क्या होता है, आज़ाद नज़म का बानी कौन है, डोसाइल इवन जो सिनोनिम है वो भी रिपीटेड है, डोसाइल भी पहले पूछा गया है। Secretary general of OIC, most populated city in the world, इसमें से कौन सा ऐसा क्वेश्चन है जो कि नया उन्होंने ऐड किया है। ये सारे 21 एमसीक्यूज हैं जो मैंने उन 50 में से उठाए हैं, बाकी 50 का मुझे अभी नहीं पता, हो सकता है उसमें भी 20, 25, 30 के करीब जो हैं वो रिपीटेड हों, या 20 तो होंगे ही ऑलमोस्ट, 50 में 21 जो है वो रिपीटेड हैं, तो बाकी 50 में भी इतने रिपीटेड होंगे। ये दूसरा पेपर है हैटलर का जिसके मैंने तकरीबन 60 के करीब आपके साथ एमसीक्यूज वीडियो के फॉर्म में शेयर किए। इन क्वेश्चंस को भी आप लोग देख लीजिएगा, ये भी वो सारे क्वेश्चंस हैं जो पास्ट पेपर्स में पूछे गए हैं, इनमें से एक भी क्वेश्चन नहीं है जो नया बना है। ऑब्वियसली नया तो नहीं बन सकता ना कुछ भी, जो कुछ उसने नए क्वेश्चंस देने हैं वो तो उसने देने ही देने हैं, हर दफा हर पेपर में नए एमसीक्यूज आते हैं। करंट अफेयर्स के तो नए ही होते हैं डेफिनेटली, लेकिन जो General Knowledge के क्वेश्चंस होते हैं वो भी इस तरह के नए आते हैं। PPSC अपना जो एमसीक्यूज बैंक है वो अपडेट करता रहता है, ये नहीं है कि वो एक जामद एक उन्होंने कलेक्शन बनाई हुई है 20-25 साल 30 साल पहले और सिर्फ वही है, उसमें नए क्वेश्चंस ऐड होते रहते हैं। हो सकता है आपने ना देखे हों लेकिन पास्ट पेपर्स में वो पूछे गए हों। तो ये वो सारे क्वेश्चंस हैं, 29 क्वेश्चंस हैं 60 में से, जो मेरे पास 60 आए थे, पूरा पेपर अभी तो मेरे पास नहीं आया, जो 60 आए थे उसमें से ये 29 क्वेश्चंस रिपीटेड हैं। बाकी जो 40 हैं उनमें से कितने रिपीट होंगे वो तो जब पेपर मुझे मेरे पास पूरा आएगा तभी उसमें से एनालिसिस हो सकेगा, लेकिन ये 30 क्वेश्चंस ऑलमोस्ट जो हैं ये पास्ट पेपर्स में पूछे गए हैं, नए सिरे से नहीं पूछे इसने। तो इसलिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है अगर आप इम्तियाज़ शाहिद से तैयारी कर रहे हैं। हालांकि मैं इस चीज़ को सजेस्ट नहीं करता, इम्तियाज़ शाहिद से अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप रट्टा मार रहे हैं, और मैं इस चीज़ को बिल्कुल भी इंकरेज नहीं करता। मैं ये शुरू से ही कहता हूँ, जो मुझसे पूछता है कि किस तरह तैयारी करें, कि आप इम्तियाज़ शाहिद को देखें, पैटर्न को समझें, सिलेबस को समझें और उसके बाद उस सिलेबस के मुताबिक तैयारी करें। गूगल से करें, विकिपीडिया से करें, नेट से करें, दोस्तों के साथ बैठ के करें, जहाँ पर मर्जी जिस तरीके से मर्जी करें, लेकिन इम्तियाज़ शाहिद पे डिपेंडेंट ना हो कभी भी। अगर कभी भी PPSC वो एमसीक्यूज बैंक जो उसने एक बनाया हुआ है, जो भी लोगों के जहनों में मौजूद है, वो डिस्ट्रॉय कर देता है, डिलीट कर देता है, तो आप पीपीएस जो इम्तियाज़ शाहिद पे डिपेंडेंट ना रहें। अगर आप उस पर डिपेंडेंट हैं तो फिर इसका मतलब है कि वो जब भी चेंज करेगा तो आप हेल्पलेस हैं।
लेकिन अगर आप उस पर डिपेंडेंट नहीं है तो आपका नॉलेज भी बढ़ेगा। आप रट्टा मास्टर बनने की कोशिश ना करें। जब आप नॉलेज बढ़ाएंगे, आप कॉमन सेंस के थ्रू पढ़ेंगे, आप उसको कंसेप्ट वाइज पढ़ेंगे, तो फिर आपके पेपर्स भी ठीक होंगे और आपको किसी चीज़ पे डिपेंडेंट होने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। बाकी ये है कि उसने चेंज कुछ नहीं किया, ppsc में कुछ भी चेंज नहीं हुआ, सारे क्वेश्चंस वहीं पहले की तरह ही रिपीट हो रहे हैं, तो आपको इस चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इम्तियाज़ शाहिद पे ही डिपेंडेंट रहना चाहते हैं तो आप डिपेंडेंट रह सकते हैं। अच्छा, इस सब की वजह फिर क्या है? As per the PPSC official report of 2020 page number 30, वहाँ पर ऐसा कुछ नहीं लिखा गया, मैंने अभी चेक किया है। आप भी ppsc के वेबसाइट पे जाके पब्लिकेशंस में जाके ppsc ऑफिशियल रिपोर्ट 2020 उसका पेज नंबर 30 पढ़ सकते हैं। The pattern of MCQs have been upgraded. Nothing like that has been said in that official report. The upcoming tests will now focus more on the cramming questions of contemporary affairs, static topics from the past. Candidates are required to cover the topics conceptually and extensively. To cater this need of students, they can consult our notes which have been prepared for conceptual learning from the exam's point of view or be enrolled in the session. For details, contact here. तो इसलिए ये जो चीज़ें हैं, इन चीज़ों को प्रमोट करने के लिए ये हवा बनाया जा रहा है, एक ट्रेंड चलाया जा रहा है कि लोग अकेडमीज ज्वाइन करें। लोगों को जब ये नहीं पता होगा कि पेपर क्या है, पेपर पैटर्न क्या है, आइंदा के पेपर्स कहाँ से आएंगे और ppsc ने इम्तियाज़ शाहिद वाला ट्रेंड ख़त्म कर दिया है, तो फिर वो लोग डर के मारे अकेडमीज ज्वाइन करेंगे। जब वो अकेडमीज ज्वाइन करेंगे तो अकेडमीज का जो सिस्टम है वो ज़्यादा बेहतर चलेगा। तो इस तरह का कुछ नहीं हो रहा, कोई पैटर्न नहीं चेंज किया। और बाकी यह है कि पैटर्न सिलेबस ppsc ऑलरेडी बता देते हैं, पैटर्न क्या है, एमसीक्यूज हैं। उसके अलावा सिलेबस जो है वो ppsc तकरीबन हर पेपर में बताता है कि इस पेपर का सिलेबस ये होगा, इतने परसेंटेज जो है वो जनरल साइंस से आएंगे, इतने परसेंटेज General Knowledge से आएंगे, इतना परसेंट मैथ से आएगा, इतना परसेंट करंट अफेयर्स होंगे। सारा कुछ ppsc ऑलरेडी हर पेपर के साथ बताता है। तो फिर आपको अकेडमीज या इस तरह की खज्जल ख्वारी की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये जो कुछ भी हो रहा है इसका मकसद सिर्फ आपको अकेडमीज की तरफ खींचना है, ताकि आपको ये बावर कराया जा सके, ये समझाया जा सके कि जो नया सिलेबस आया है उसके बारे में आपको कुछ नहीं पता, जो नया पैटर्न आया है उसके बारे में आपको कुछ नहीं पता। आप हमारी अकेडमी आएंगे, आप हमारे नोट्स खरीदेंगे, तब हम आपको बताएंगे, वो सारी चीज़ें समझाएंगे। आप अकेडमी ज्वाइन करना चाहें तो कर सकते हैं। बाकी यह है कि ये जो डरा के अकेडमी ज्वाइन करवा रहे हैं इसका कोई फ़ायदा नहीं है। पैटर्न चेंज नहीं हुआ, सिलेबस चेंज नहीं हुआ, जो कुछ पहले चल रहा था सब कुछ वैसे ही चल रहा है।
That was all for this video. कोई और चीज़ जो आपके जहन में हो वो आप बताना चाहें तो आप कमेंट्स में बता सकते हैं। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।